Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, जो हमारी जीके की टॉप 5000 वाली सीरीज चली थी उसका ये पार्ट 60 है आज। इसमें भी डिस्कस करेंगे स्टैटिक जीके के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। देखिए, ये सीरीज काफ़ी महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उत्तराखंड ग्रुप सी, Ssc जीडी, बात करूँ मैं सी टेट, यू टेट और उसके साथ साथ Railway की, तो वहाँ पे स्टैटिक जीके के काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आजकल आपको सेपरेट वीडियो दे रहा हूँ, भूगोल टॉप 50, इकोनॉमी टॉप 50, पॉलिटी टॉप 50। तो जीके वाले सेक्शन में मैं ज़्यादातर स्टैटिक जीके के क्वेश्चन दे रहा हूँ, जो कि एवरग्रीन क्वेश्चन है और बार-बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो चलिए शुरू करेंगे और वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, एक भी वीडियो या एक भी क्वेश्चन मिस ना करें, क्योंकि वही क्वेश्चन आपका करियर डिसाइड कर सकता है किसी भी एग्जाम में। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट 60। पहला क्वेश्चन देखेंगे इसमें। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, देखिए, भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर भारत में स्थित है पुष्कर नामक प्लेस में है, राजस्थान में। अगला देखिए, ढाई दिन का झोपड़ा स्थित कहाँ पे है? तो ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर में स्थित है। अब मेरे को कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे इसका निर्माण किस शासक ने करवाया था। अगला देखिए, दक्षिण का कश्मीर किस किसे कहा जाता है? तो Kashmir of south is called Kerala, Kerala को बोला जाता है दक्षिण का कश्मीर। अगला देखिए, केसर का उत्पादन करने वाला एकमात्र राज्य है। तो केसर एकमात्र होता है कहाँ पे? जम्मू एवं कश्मीर में, और काफ़ी महंगा होता है केसर और सुगंधित पदार्थ है केसर। अगला देखिए, गोंडवाना कोयला क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो गोंडवाना कोयला क्षेत्र है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट देखिए, श्रीनगर स्थित है। तो श्रीनगर की लोकेशन है झेलम नदी के तट पर। देखिए, जल्दी मैं आपको एक वीडियो दूंगा जिसमें मैं भारत के प्रमुख शहर और वो किस नदी तट पर बसे हुए हैं वो बताऊंगा और ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा ताकि आप याद कर पाएँ। अगल, अगला देखिए, भारत में संघ शासित क्षेत्र लक्षद्वीप की राजभाषा है। तो देखिए, लक्षद्वीप आपको पता है यूनियन टेरिटरी है और लक्षद्वीप की जो राजभाषा है वहाँ पे मलयालम घोषित की गई, ठीक है। मलयालम देखिए केरल की भी है और देखा जाए तो लक्षद्वीप की भी है। आपको दो चीज़ याद हो गई यहाँ पे। भारत में इलायची का सर्वाधिक उत्पादक राज्य है। तो इलायची जो कि सूखा मसाला है एक, इलायची सबसे ज़्यादा होती है केरल में। देखिए, केरल में सभी मसाले ज़्यादा उत्पन्न होते हैं, इसीलिए केरल को उपनाम दिया गया है मसालों का बगीचा, ठीक है, स्पाइस गार्डन बोला जाता है केरल को। तो ये आपने याद रखना है। अगला देखिए, लाल मिर्च के उत्पादन में अग्रणी राज्य है। तो लाल मिर्च सर्वाधिक होती है आंध्र प्रदेश में, ठीक है, ध्यान रखिए यहाँ पे ब्रैकेट में दिया गया है। देखिए, आंध्र प्रदेश का ही जो क्लासिकल डांस है वो है कुचिपुड़ी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है। तो आपने विश्व का, तो मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि विश्व के चीनी के कटोरे के नाम से फेमस जो कंट्री है वो है क्यूबा।
और भारत में चीनी का कटोरा बोला जाता है उत्तर प्रदेश राज्य को, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गन्ना उत्पन्न होता है और सर्वाधिक चीनी का उत्पादन होता है। नेक्स्ट देखिए, माता टीला बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है उत्तर प्रदेश में। अगला देखिए, कचारी जनजाति से संबंधित राज्य कौन सा है? तो कचारी एक जनजाति है असम की। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ स्थल अमरनाथ गुफा कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है जम्मू कश्मीर में और प्रसिद्ध है शिवलिंग के लिए। अयोध्या तथा लुधियाना स्थित हैं क्रमशः। तो अयोध्या बसा हुआ है सरयू नदी के तट पर, ठीक है, और लुधियाना बसा हुआ है सतलज नदी के तट पर। देखिए नदी तट वाले क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। अभी जो एनालिसिस हुआ था ये रेलवे ग्रुप डी एग्जाम अभी फेस वन जो चल रहा था, यहाँ पे काफ़ी ऐसे क्वेश्चन पूछे गए और स्टैटिक जीके के ही क्वेश्चन पूछे गए। देखिए जो लोग रेलवे का एग्जाम देने जा रहे हैं, मैं उनको साफ कर देना चाहता हूँ, रेलवे में जो सिलेबस दिया गया था बीस का आपका सामान्य, बीस का आपका सामान्य विज्ञान था, उसमें फिर दस पंद्रह के करंट अफेयर थे, बीस के आपके मैथ वगैरह थी, बाकी उसमें सामान्य अध्ययन था। लेकिन इस पैटर्न पे बिल्कुल पेपर नहीं आ रहा है, पेपर वहाँ बिल्कुल उटपटांग आ जा रहा है कि बीस का वहाँ पे सामान्य विज्ञान दिया, लेकिन तो सामान्य विज्ञान के चार पाँच क्वेश्चन मिल रहे हैं। ज़्यादातर वहाँ पे करंट अफेयर और उसके साथ साथ ये स्टैटिक जीके के क्वेश्चन ज़्यादा दिए जा रहे हैं वहाँ पे कि इस नदी तट पे कौन सा शहर है या ये ये फैक्ट्री कहाँ पे है, ठीक है। तो आपको ऐसे ही क्वेश्चन अच्छे से याद करने होंगे, बार बार ये वीडियो देखने से आपको ये क्वेश्चन याद हो जाएंगे। अगला देखिए, कृष्णा नदी जल विवाद ये किन दो राज्यों के बीच में है? तो कृष्णा नदी जल विवाद संबंधित है आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक से, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व है कर्नाटक में। बडागा जनजाति निवास करती है, तो बडागा जो ट्राइब है वो है तमिलनाडु की। भरतपुर अभ्यारण्य स्थित है, तो भरतपुर स्थित है राजस्थान में। गिर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, तो गिर राष्ट्रीय उद्यान की लोकेशन है गुजरात में, और गिर राष्ट्रीय उद्यान काफ़ी फेमस है किसके लिए? एशियाई शेर के लिए। मयूरभंज एवं क्योंझर स्थित हैं, तो मयूरभंज और क्योंझर ये दोनों उद्यान है उड़ीसा में। सेवा उत्पादन में अग्रणी राज्य है, तो सेवा उत्पादन यहाँ पे सेब, सेवा नहीं होगा, सेब होगा, मिस्टेक हो गई प्रिंटिंग में। तो सेब उत्पादन में सबसे ज़्यादा अग्रणी राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल में सर्वाधिक सेब होता है और पूरा ब्रांड नेम ही हिमाचल है इस सेब का, देश में हिमाचल नाम से ही बेचा जाता है इसको। अगला देखिए, कावेरी जल विवाद ये फिर से आ गया, देखिए ऊपर पे अलग ही दिया था, ठीक है, ये देखिए ना, ये कृष्णा नदी जल विवाद है, ठीक है, कृष्णा नदी जल विवाद है आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के बीच में, और जो कावेरी नदी जल विवाद है देखिए ये कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच है। इसमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है, देखिए मेरे को भी कन्फ्यूज हो गया अभी। तो कावेरी जल विवाद आपने याद रखना है, काफ़ी पुराना मैटर है कर्नाटक और तमिलनाडु में, और ऊपर मैंने आपको बताया अभी कृष्णा जल विवाद ये आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में। राजस्थान का खेतड़ी काफ़ी फेमस प्लेस है तांबे के लिए, ठीक है, कॉपर के काफ़ी बड़े बड़े भंडार हैं खेतड़ी में।
पूर्व का बोस्टन बोला जाता है किसको? अहमदाबाद को। तो पूर्व का बोस्टन के नाम से फेमस है अहमदाबाद। विख्यात तट मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो विख्यात जो तट मंदिर है ये स्थित है मामल्लपुरम में, ठीक है, ध्यान रखेंगे मामल्लपुरम में लोकेशन है इसकी। Indian Institute of Sugar Technology कहाँ पे स्थित है? तो Indian Institute of Sugar Technology is located Kanpur UP, ठीक है, कानपुर में इसकी लोकेशन है। नेक्स्ट देखिए, दाभोल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तो दाभोल विद्युत परियोजना स्थित है महाराष्ट्र में। मौन घाटी, देखिए अब देखिए यहाँ पे शुद्ध हिंदी का उपयोग कर दिया है क्वेश्चन बनाने में। आप लोगों ने साइलेंट वैली पढ़ा है, इंग्लिश वाले भी कर लेंगे कि साइलेंट वैली कहाँ पे है। अगर इसकी जगह पे शुद्ध हिंदी में मौन घाटी दिया जाए तो कई लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। ऐसे ही घुमा घुमाता है Ukpsc भी या अन्य आयोग भी, ठीक है। तो मौन घाटी साइलेंट वैली इसकी लोकेशन है केरल में। अगला देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध की भूमि का संबंध कहाँ से है? तो ये हल्दी घाटी नामक जो प्लेस था ये कहाँ पे था, ठीक है। तो हल्दी घाटी प्लेस था राजस्थान में, और हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था किसमें? मुगलों और मेवाड़ के मध्य, ठीक है। अगला देखिए, भारत में सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। तो सिलिकॉन वैली के नाम से जो प्लेस जाना जाता है वो है बैंगलोर, कर्नाटक का। सिलिकॉन वैली इसलिए बोला जाता है क्योंकि एक इलेक्ट्रॉनिक्स हब है ये सिटी, यहाँ पे काफ़ी मैन्युफैक्चरिंग होती है इलेक्ट्रॉनिक जो गैजेट्स होते हैं उनकी, इस वजह से बोला जाता है। कर्नाटक का रत्न बोला जाता है मैसूर को, ठीक है, ध्यान रखेंगे मैसूर को कर्नाटक शहर का रत्न बोला जाता है। भारत का बगीचा नाम से जाना जाता है, तो भारत का बगीचा बोला जाता है बेंगलोर को। देखिए बंगलोर के काफ़ी उपनाम है, ऊपर सिलिकॉन वैली दिया, भारत का बगीचा, स्पेस सिटी, इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक सिटी, ठीक है, चार पांच उपनाम है बेंगलोर के। लौह अयस्क केंद्र बो बैलाडीला कहाँ स्थित है? तो बैलाडीला जो प्लेस है लौह अयस्क की भंडार है यहाँ पे, ये छत्तीसगढ़ में है। तिरुपति मंदिर, वेंकटेश्वर मंदिर भारत का जो सबसे धनी मंदिर बोला जाता है, सबसे ज़्यादा डोनेशन होता है जहाँ पे और सबसे ज़्यादा इनकम है इस मंदिर की देखा जाए तो, ये स्थित है आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में, ठीक है, ध्यान रखेंगे आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर, तिरुपति बालाजी भी आपने देखा होगा, नाम सुना होगा। नासिक स्थित है, तो नासिक की लोकेशन है गोदावरी के तट पर, ठीक है, और नासिक में भी कुंभ मेला आयोजित होता है बारह वर्ष के अंतराल पे। गुलाबी शहर तथा भारत का पेरिस के नाम से जाना जाता है। तो देखिए गुलाबी शहर तो आपने अमूमन पढ़ा होगा, pink city is called Jaipur and but Bharat का पेरिस, ठीक है, भारत का पेरिस भी बोला जाता है उसको, जयपुर। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर बोला जाता है किसको? कोयम्बटूर को। उत्तर भारत का मैनचेस्टर बोला जाता है कानपुर को। देखिए आप अच्छे से याद रखना आपने, साउथ का मैनचेस्टर कोयम्बटूर एंड नॉर्थ का मैनचेस्टर कानपुर।
भारत का पीट्सबर्ग बोला जाता है, तो भारत का पीट्सबर्ग बोला जाता है जमशेदपुर को, ठीक है, जमशेदपुर। जमशेदपुर में स्थित है क्या? TISCO, Tata iron and steel जो कॉरपोरेशन है वो झारखंड में है, ध्यान रखेंगे, कई बार पूछ लिया जाता है जमशेदपुर में। अलमाटी बांध स्थित है, तो अलमाटी बांध की लोकेशन है कर्नाटक में और ये कृष्णा नदी पे बना है। मेटूर बांध स्थित है, तो मेटूर बांध कावेरी नदी पर है और तमिलनाडु में है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है उत्तराखंड में। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य स्थित है, तो नल सरोवर अभ्यारण्य की लोकेशन है गुजरात में। नेक्स्ट देखिए, दादर एवं नागर हवेली की राजधानी है सिलवासा। देखिए कई बार इसमें छोटे छोटे क्वेश्चनों में भी मिस्टेक हो जाती है, आपको सभी साथ के साथ केंद्र शासित प्रदेश की कैपिटल याद होनी चाहिए और इन साथ के साथ केंद्र शासित प्रदेश के जो उच्च न्यायालयिक क्षेत्र हैं वो भी याद कर लें आप। जैसे मैं आपको पूछूं कि अंडमान निकोबार का जो उच्च न्यायालय है वो कहाँ पे है, ठीक है, क्योंकि उनकी अपनी लोकेशन नहीं है, वो किसी स्टेट के साथ लगे हुए हैं, तो देख लीजिएगा एक बार। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर लोकेटेड है मदुरई, तमिलनाडु में। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान स्थित है नई दिल्ली में। भारतीय मौसम वेधशाला स्थित है पुणे में। तो देखिए मौसम विज्ञान संस्थान और भारतीय मौसम वेधशाला, वेधशाला पुणे में है और मौसम विज्ञान संस्थान है नई दिल्ली में। हुंडरू जलप्रपात कहाँ पे स्थित है? तो हुंडरू जलप्रपात है स्वर्ण रेखा नदी पे झारखंड में, ठीक है। इसको आप ऐसे भी अभी देखिए मैं ट्रिक के माध्यम से आपको काफ़ी चीज़ें देने वाला हूँ, आप बस इंतज़ार कीजिए और अभी फ़िलहाल ये रिवीजन के तौर पे लीजिए सभी चीज़ें। सूरत और लखनऊ स्थित हैं, तो सूरत ताप्ती नदी के तट पर है और लखनऊ गोमती नदी के तट पर स्थित शहर है। भुवनेश्वर का वास्तुकार कौन था? तो भुवनेश्वर का वास्तुकार भुवनेश्वर ओडिशा कैपिटल है जो, इसका जो सिटी का मतलब डिजाइन तैयार किया था वो क्या था किसने? कोनिस वर्गर ने। हीरे की खान पन्ना कहाँ स्थित है? तो हीरे की खान के लिए फेमस है पन्ना और इसकी लोकेशन है एमपी मध्य प्रदेश। फल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो फल शोध संस्थान स्थित है सबौर भागलपुर में। सुखना झील स्थित है, तो सुखना झील की लोकेशन है कहाँ पे? चंडीगढ़ में। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र, ठीक है, तो विष विज्ञान, ठीक है, इसकी लोकेशन है लखनऊ में। घाना पक्षी विहार स्थित है, तो घाना पक्षी विहार देखा होगा आपने, कई एग्जामों में पूछा गया है अभी तक, और इसकी लोकेशन है राजस्थान में। अरब सागर की रानी किसको बोला जाता है? तो अरब सागर की रानी के नाम से फेमस है कोची। राजस्थान का गौरव बोला जाता है, तो राजस्थान का गौरव या proud of Rajasthan is called Chittorgarh. Bauxite, अभ्रक तथा यूरेनियम उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य है, तो बॉक्साइट, अभ्रक और यूरेनियम ये सबसे ज़्यादा मिलता है झारखंड में, ऑप्शन झारखंड हो गया इसका आंसर, ठीक है।
मूंगफली तथा कपास उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य है, तो मूंगफली, ग्राउंडनट और कपास, ठीक है, कॉटन में भारत का अग्रणी राज्य है गुजरात। देखिए अभी तो ये आंकड़े मैं आपको बता रहा हूँ, ये स्टैटिक जीके के क्वेश्चन है। जैसे मूंगफली उत्पादन में आप भी आपको गुजरात बता रहा हूँ, ये चेंज होते रहते हैं क्योंकि किस राज्य की उत्पादन क्षमता किस वर्ष कितनी रहती है उसके आधार पे ये आंकड़े बनते हैं। ऐसा नहीं कि परमानेंट अब गुजरात मूंगफली में है तो अभी गुजरात ही रहेगा, मे बी अन्य राज्य में उत्पादन ज़्यादा होगा तो वो उसको पीछे कर सकता है। वैसे कपास की मैं बात करूँ तो महाराष्ट्र में भी काफ़ी कपास हो रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ है, इन क्वेश्चनों को आप हमेशा अपडेटेड रहें इन क्वेश्चनों के लिए। मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे कि हर एक दो या तीन महीने में इनको फिर से देखें आप, ठीक है, ताकि पता चल सके नए आंकड़े में कौन सा राज्य अग्रणी है। चावल तथा जूट उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य है, तो चावल और जूट में पश्चिम बंगाल। देखिए जूट में तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, जूट उत्पादन में बंगाल ही सर्वोच्च है क्योंकि बंगाल में ही कंडीशन है जूट के लायक। गेहूं, चना, जौ तथा गन्ना उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य है, तो इसमें राज्य भारत का उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट देखिए चाय तथा तंबाकू उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य है, तो चाय में असम और तंबाकू आंध्र प्रदेश। ये नए आंकड़े हैं अभी, ये मैं आपको बता दूं इस वीडियो में जो मैं ये बता रहा हूँ क्वेश्चन, ये जो आंकड़े हैं ये जून तक के हैं, ठीक है, जून तक, जून 2018 अभी रिसेंट, अभी जब एग्जाम होने वाला होगा उसमें और देंगे कौन अभी प्रथम है कौन द्वितीय है राज्य। देश का पहला बायोटिक सिटी है, तो देश की पहली बायोटिक सिटी है लखनऊ, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखें। सब्सिडी हटाने वाला देश का पहला राज्य है, तो सब्सिडी मतलब सभी चीज़ों में खत-, खत्म किया है पश्चिम बंगाल ने। देश में पहला लौह इस्पात कारखाना 1874 में स्थापित किया गया था, तो ये हुआ था कुल्टी नामक प्लेस में जो कि पश्चिम बंगाल में है। आधुनिक ढंग से सूती वस्त्र की पहली मिल स्थापित हुई थी, तो सूती वस्त्र की पहली मिल स्थापित हुई थी कोलकाता के समीप फोर्ट ग्लास्टर में। भारत में ऊन की पहली मिल स्थापित की गई, तो ऊन की पहली मिल लगी भारत में कानपुर में 1870 में। बेगमपेट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है, तो बेगमपेट जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये हैदराबाद में है। नागार्जुन सागर परियोजना स्थित है, तो नागार्जुन बांध या नागार्जुन सागर परियोजना है आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर। टिहरी बांध परियोजना स्थित है, ये उत्तराखंड में है, भागीरथी नदी पर। बद्रीनाथ स्थित है, तो बद्रीनाथ की लोकेशन है अलकनंदा नदी तट पर। सिमलीपाल अभ्यारण्य स्थित है, तो सिमलीपाल की लोकेशन है उड़ीसा में। पूर्व का स्कॉटलैंड बोला जाता है, तो देखिए Scot east Scotland of east Bharat में किसको बोला जाता है? मेघालय को, ठीक है, ध्यान रखिए स्कॉटलैंड जो कि भाग है किसका? यूनाइटेड किंगडम का। तो ये देखिए स्टैटिक जीके के क्वेश्चन है और मैंने आपको बता दिया, मैं जल्दी ही आपको अच्छी ट्रिक देने वाला हूँ। जैसे ये सिमलीपाल अभ्यारण्य, कहने का मतलब भारत के जो प्रमुख अभ्यारण्य हैं जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसकी मैं आपको ट्रिक दूंगा। उसके साथ साथ जल्दी मैं आपको भारतीय जो बांध हैं इनके बारे में भी जानकारी दूंगा, ठीक है। और बाकी चीज़ें देखिए स्टैटिक जीके हम चला रहे हैं तो आगे भी ऐसे आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि अन्य जो सीरीज चल रहे हैं वहाँ पे मैं सभी चीज़ें दे रहा हूँ आपको, इकोनॉमी, पॉलिटी और ज्योग्राफी वाली जो सीरीज चल रही है हमारी, उसके साथ साथ जीके में मैं अभी स्टैटिक जीके रखूँगा कुछ टाइम तक, ताकि अच्छे से आप याद कर पाएँ इनको, ठीक है। सो गाइज ये था आज टॉप फाइव थाउजेंड का पार्ट सिक्सटी। देखिए नए लोगों को बोलना चाहूँगा, साठ भाग अपलोड हो चुके हैं चैनल पे सामान्य अध्ययन के। साठ भाग का मतलब ये है कि एक भाग में लगभग तीस क्वेश्चन रहते हैं, इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन रहते हैं एक भाग में, कम से कम ये मिनिमम बता रहा हूँ मैं। तो तीस को अगर आप साठ से गुणा करते हैं तो ये एटीन हंड्रेड होते हैं, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे यहाँ पे। इतने क्वेश्चन अगर आपने पढ़ लिए और रट लिए तो आपका सिलेक्शन डन है किसी भी एग्जाम में, ये मान के चलिए आप। ऐसे ही उत्तराखंड वाली सीरीज़ में मैंने उत्तराखंड सामान्य ज्ञान में लगभग पैंसठ अभी तक भाग दे दिए हैं। पैंसठ का मतलब वहाँ पे भी आप लगा सकते हैं कि इतने ही क्वेश्चन है, वो भी महत्वपूर्ण। बाकी आप परीक्षा वाले बिनसर इनसे पढ़ रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ यूनिक जो एम सी क्यूज हैं उत्तराखंड सामान्य अध्ययन के, वहाँ पे भी आपको मिल जाते हैं। So guys thank you for watching. Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, क्योंकि देखिए चैनल के साथ आपको मिलता है उत्तराखंड संबंधित जॉब नोटिफिकेशन, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब नोटिफिकेशन, सामान्य अध्ययन की सभी सीरीजें, उत्तराखंड सामान्य अध्ययन, उसके साथ साथ सभी चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं। तो गाइज बिल्कुल देर न करें, सब्सक्राइब का बटन दबा लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूँ आप तक नोटिफिकेशन आ सके। तो अपना ध्यान रखें फ्रेंड्स, अच्छे से तैयारी करें, मेहनत करें, एक दिन सफलता ज़रूर मिलेगी। मिलूंगा इसी आशा के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।